दोस्तों कि आप जाना चाहता है कि Gmail से डिलेट हुए email को कैसे वापस लाते हैं अगर आपके email डिलेट हो गए और आप उससे recover करना चाहते हैं तो फिर आज किस वीडियो को आप तक को वाच किजिएगा फ्रंट्स यहाँ पर हम अपनी phone की home screen पर हैं और यहाँ पर सीखेंगे कि Gmail से डिलेट हुए message को कैसे वापस लाती हैं तो इसके लिए फ्रंट्स यहाँ से open करते हैं अपने Gmail apps को और Gmail apps open हो जाने के बाद यहाँ पर जितने भी message है इस तरह से यहाँ पर आ जाते हैं तो फ्रंट्स recover करने के लिए Google में है एक टूल होता है उस टूल के माध्यम से आप इस message को फिर से recover कर सकते हैं गर आप 30 days के अंदर कोई message को delete की हुए हैं तो आप उसे इस tool के माध्यम से आसानी से recover कर सकते हैं फ्रंट्स अगर आपका email delete की हुए 30 दिन से अधीक हो चुके तो आप इस trick से इसे वापस नहीं ला सकते हैं अगर आप comment कीजिएगा तो उस पर हम एक अलग से separate video लेकर आएंगे अब फ्रंट्स यहाँ पर आपको message को recover करने के लिए आपको क्या करना होगा कि यहाँ पर आपको simply address पर क्लिक करना होगा अब फ्रंट्स यहाँ पर आप जैसा कि देख रहे हैं अभी अभी जो हम तीनों mail को delete किया है वो यहाँ पर आ गया है अब simply इसे recover करने के लिए आपको क्या करना होगा कि आपको इसी सभी को select करना होगा यहाँ से आप इसे यहाँ से select कर लिजेगा और select कर लेने के बाद अब आपको क्या करना होगा कि यहाँ पे आपको click करना होगा इस तीन window पे यहाँ पे आप click कीजेगा और इसके बाद आपको simply click करना होगा move to यहाँ पे आप primary को select कीजेगा तो यहाँ से अब यह जो message है जहाँ पे delete हुआ था वहाँ पे जाके save हो जाता है अगर यहाँ पे हम फिर से click करते हैं इस तीन लाइन पे और उपर में जाकर और यहाँ पे हम click करते हैं और inbox पे तो friends अब आप यहाँ पे देखेंगी कि वह तीनों यहाँ पे mail आ चुका है friends इस तरह से आप delete हुए email को वापस ला सकते हैं उम्मीद कता और छोटी से उड़ आपके काम क्योंगी आपके helpful होगी अगर बोडियों चलिगे ती से लाइक कीजिए share कीजिए अपने दोस्तों में वाट से facebook ग्रूप में और अपने चैनल पर लेकर आते रहे तो तो आप मारे चैनल को जोड़ो सिस्क्रीब कीजिए मिल थे कि नहीं वड़ों तब तक लिए ख्याल रखेगा बाद